Hello everyone and welcome to instant biology by doctor Neelabh. मैं फिर से आ गया हूं आपके बीच में एक बहुत इंपॉर्टेंट लेक्चर के साथ। आप में से बहुत सारे लोगों ने मुझसे रिक्वेस्ट किया था कि ड्रॉट रेजिस्टेंस के बारे में आप वीडियो बनाइए, क्योंकि आपको जानकारी होगी कि मैं प्लांट बायोटेक्नोलॉजी के ऊपर कई सारे वीडियोस ऑलरेडी डाल चुका हूं, जैसे कि ग्लाइफोसेट रेजिस्टेंस के बारे में बात की थी, जैसे कि क्राई जो Genes हैं उससे प्रोड्यूस होने वाले क्राई प्रोटीन्स के बारे में बात की थी, बीटी प्लांट्स के बारे में बात की थी मैंने उस वीडियो में। तो आज उसी से आगे बढ़ कर के जो Transgenic Plants हैं उनको समझेंगे और बात करेंगे कि ड्रॉट रेजिस्टेंस कैसे इंड्यूस की जाती है प्लांट्स के अंदर, क्या मेथड है, कौन सा सबसे ज़्यादा प्रोमिनेंट तरीका है जिसकी मदद से आप ड्रॉट से अपने प्लांट्स को रेजिस्टेंस बना सकते हैं। आज इसके बारे में हम बात करेंगे। तो चलिए बिना देर किए हुए शुरू करते हैं। सबसे पहले समझते हैं कि ये ड्रॉट का मतलब क्या होता है। ड्रॉट का मतलब होता है सूखा। आपको पता ही होगा कि हिंदी में ड्रॉट को बोलते हैं सूखा पड़ना। जैसे कि आपको जानकारी भी होगी कि जैसे इंडिया में, इंडिया जो कंट्री है, यहाँ पे हम ज़्यादातर जो खेती होती है वो मानसून के ऊपर डिपेंडेंट रहती है, यानी कि बरसात कितनी होगी। आपने न्यूज़पेपर्स में भी पढ़ा होगा कि बहुत सारी जो खेती होती है वो बरसात के ऊपर डिपेंडेंट होती है हमारे देश के अंदर। तो अब अगर अधिक बरसात हुई तो खेती बढ़िया है, या डिपेंडिंग अपॉन that, ये कॉन्सेप्ट है। कई बार क्या हो जाता है, बहुत ज़्यादा सूखा पड़ जाता है। सूखा पड़ने से क्या होगा, जो खेत होते हैं उसकी नमी ख़त्म हो जाती है। अगर खेतों की नमी ख़त्म हो गई तो प्लांट्स जो हैं उनको पानी कहाँ से मिलेगा। आपको जानकारी है ही कि किसी भी पौधे को ग्रो करने के लिए उसको पानी चाहिए, तो अगर पानी उसके पास नहीं है तो वो सर्वाइव नहीं कर पाएगा। अब ऐसी बहुत सारी ऐसी जगह हैं जहाँ पे अक्सर हर साल ड्रॉट की सिचुएशन डेवलप हो जाती है, यानी कि हर साल सूखा पड़ता ही है। तो ऐसी जगहों पे प्लांट्स को अगर हम ड्रॉट रेजिस्टेंस बना दें, या ड्रॉट रेजिस्टेंट कहना ज़्यादा सही रहेगा, अगर प्लांट्स को हम ड्रॉट रेजिस्टेंट बना दें यानी कि सूखा पड़ने से उनके ऊपर कोई प्रभाव ना पड़े, तो ये कितनी अच्छी चीज़ हो जाएगी। उसी कॉन्सेप्ट को लेकर के हम आगे बढ़ते हैं ड्रॉट रेजिस्टेंस के बारे में या ड्रॉट रेजिस्टेंट के बारे में। चलिए देखते हैं। अब ड्रॉट रेजिस्टेंट किसके अंदर आता है, किस कैटेगरी के अंदर आता है? ये आता है एबायोटिक स्ट्रेस के अंदर। अब जैसे कि आपको पता होगा कि दो तरीके के स्ट्रेसेस होते हैं, एक होता है एबायोटिक स्ट्रेस और एक होता है बायोटिक स्ट्रेस। तो अगर मैं यहाँ पे आपको समझाने की कोशिश करूँ, लिखने की कोशिश करता हूँ, तो यहाँ पे क्या है, दो तरीके के स्ट्रेस हैं। अगर हम स्ट्रेस को डिवाइड करें तो दो तरीके से मोटे-मोटे तौर पे हम स्ट्रेस को ले सकते हैं, और एक हो गया यहाँ पे बायोटिक स्ट्रेस और दूसरा हो गया यहाँ पे एबायोटिक स्ट्रेस।
तो बायोटिक स्ट्रेस और एबायोटिक स्ट्रेस में क्या अंतर होता है? अगर हम बायोटिक स्ट्रेस की बात करें तो बायोटिक स्ट्रेस में जैसे कि किसी पैथोजन ने प्लांट के ऊपर हमला कर दिया, ठीक है, किसी बैक्टीरिया ने, किसी फंगस ने, किसी वायरस ने प्लांट के ऊपर हमला कर दिया, तो ये एक तरीके का बायोटिक स्ट्रेस हो गया, क्योंकि बायोलॉजिकल ऑर्गेनिज्म की वजह से स्ट्रेस इंड्यूस हुआ है, इसीलिए आप इसको बायोटिक स्ट्रेस कह देते हैं। अगर हम एबायोटिक स्ट्रेस की बात करें तो एबायोटिक स्ट्रेस में क्या हो गया कि ये नॉन बायोलॉजिकल रीजंस की वजह से स्ट्रेस डेवलप हुआ, यानी कि नॉन बायोलॉजिकल रीजंस। अब नॉन बायोलॉजिकल का मतलब क्या हो गया, जैसे कि फिजिकल कंडीशंस हैं, किसी जगह पे मान लीजिए कि सॉल्ट का कंसंट्रेशन बहुत ज़्यादा है, किसी जगह पे मान लीजिए टेम्परेचर बहुत ज़्यादा है, या किसी जगह पे पानी की बहुत कमी है, जिसको आप ड्रॉट की कंडीशन भी बोल रहे हैं। तो ये एक एबायोटिक स्ट्रेस का एक एग्जाम्पल है। तो जैसे कि मैंने यहाँ पे लिख भी रखा है, आप देख सकते हैं it is an example of abiotic stress. ठीक, अब एबायोटिक स्ट्रेस बहुत सारे तरीके के हो सकते हैं और एबायोटिक स्ट्रेस को रिजॉल्व करने के बहुत सारे तरीके हो सकते हैं। तो देखिए, डिपेंडिंग अपॉन कि किस तरीके का स्ट्रेस है, बहुत सारे अलग-अलग तरीके के Genes के बारे में आपको पता होना चाहिए, क्योंकि यहाँ से मैच द फॉलोइंग टाइप के क्वेश्चंस अक्सर पूछे जाते हैं। तो अगर हम एक एबायोटिक स्ट्रेस के जीन के बारे में बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हो this is a rab gene. क्या बोल सकते हैं इसको? This is called as a rab gene. तो ये रैब जीन का मतलब क्या होता है? Rab gene is responsive to abscisic acid या रिस्पॉन्स टू एब्सिसिक एसिड। तो ये इसका मतलब क्या हो गया? इसका मतलब यही हो गया कि ये जो, अ, जीन है, अगर ये, ये प्रेजेंट रहता है, जैसे कि रैब जीन अगर प्रेजेंट है, तो ये किसके लिए रिस्पॉन्स, अ, क्रिएट करेगा? एब्सिसिक एसिड के लिए रिस्पॉन्स क्रिएट करेगा। तो कहने का मतलब है कि अगर एब्सिसिक एसिड है, और एब्सिसिक एसिड कौन सा हार्मोन होता है अगर आपको पता हो, एब्सिसिक एसिड है आपका, ये हार्मोन है स्ट्रेस हार्मोन, स्ट्रेस हार्मोन। तो एब्सिसिक एसिड स्ट्रेस हार्मोन होता है। स्ट्रेस की कंडीशन में एब्सिसिक एसिड जो होता है वो प्रोड्यूस होता है। तो स्ट्रेस की कंडीशन में अगर एब्सिसिक एसिड प्रोड्यूस्ड हुआ तो ये एब्सिसिक एसिड किसके ऊपर काम करेगा? ये जो हमारा हार्मोन है, यहाँ पे जो मैंने नाम लिखा हुआ है, यानी कि रैब जीन के ऊपर काम करेगा। ठीक, रैब जीन। अब रैब जीन जो है ये एब्सिसिक एसिड के रिस्पॉन्स में काम करेगा और बहुत सारे अलग-अलग फंक्शंस करता है। तो आपको ये पता होना चाहिए कि रैब जीन ये इंपॉर्टेंट जीन है, ये रिस्पॉन्ड करता है एब्सिसिक एसिड के अगेंस्ट। इसके अलावा एक और जीन है जिसको हम लोग बोलते हैं साल्टी जीन।
ये साल्टी जीन किस चीज़ के लिए इस्तेमाल होता है? ये बेसिकली सॉल्ट स्ट्रेस के अगेंस्ट काम करता है। दैट मीन्स अगर किसी एरिया में कहीं पे बहुत ज़्यादा सॉल्टी कंडीशंस हैं या कि उसकी ज़मीन में बहुत ज़्यादा सॉल्ट कंडीशंस हैं तो वहाँ पे ये जीन जो है वो एक्टिवेट होगा और सॉल्ट के अगेंस्ट रेजिस्टेंस प्रोवाइड करेगा। इसके अलावा बहुत सारे Genes हैं जो राइस में होते हैं। इसके अलावा जो बहुत सारे Genes या एंजाइम्स ऐसे होते हैं या इस तरीके का काम करते हैं जो प्रोलीन बायोसिंथेसिस को इंक्रीज करवा देंगे। प्रोलीन बायोसिंथेसिस इन बैक्टीरिया। तो ये जो Genes हैं, अगर मैं बताऊं तो ये Genes जो हैं वो बैक्टीरिया के अंदर भी काम करते हैं और यहाँ तक कि प्लांट्स के अंदर भी काम करते हैं। तो आपको एक चीज़ समझ में आई होगी कि प्रोलीन बायोसिंथेसिस को ये इंक्रीज़ कर देंगे, किसके अंदर? बैक्टीरिया के अंदर भी और प्लांट्स के अंदर भी। कौन से ऐसे Genes हैं जो प्रोलीन की बायोसिंथेसिस को इन्हांस करते हैं? For example pro B A and pro C, ये दो Genes हैं जो कि ई कोलाई के अंदर में काम करते हैं। नाम याद रखिएगा, यहाँ से अक्सर क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो प्रो बी ए और प्रो सी नाम के दो Genes हैं जो कि आपके बैक्टीरिया के अंदर काम करते हैं। और ये जो प्रोलीन बायोसिंथेसिस के जो Genes हैं या प्रोलीन बायोसिंथेसिस को इंक्रीज करने वाले जो Genes हैं, ये प्लांट्स के अंदर भी होते हैं। अब अपार्ट फ्रॉम दैट कुछ स्पिनच के अंदर पाए जाने वाले Genes भी होते हैं जो कि बीटाइन सिंथेसिस को इंक्रीज कर देते हैं। ठीक है, तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे बहुत सारे ऐसे Genes हैं जो पर्टिकुलर कंपाउंड को सिंथेसाइज कर रहे हैं, जैसे प्रोलीन हो गया उसकी सिंथेसिस, जैसे बीटाइन हो गया उसकी सिंथेसिस। तो ये जो Genes हैं ये अलग-अलग कंपाउंड्स की सिंथेसिस करवा करके जो एबायोटिक स्ट्रेस है उससे रिलीफ प्रोवाइड करते हैं प्लांट को। अब हम आज के जो लेक्चर है उसमें स्पेसिफिकली प्रोलीन बायोसिंथेसिस के लिए रिस्पॉन्सिबल जो Genes हैं उनके बारे में बात करेंगे, किस तरीके से वो ड्रॉट के अगेंस्ट रेजिस्टेंस प्रोवाइड करते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। जैसे कि नॉर्मल कंडीशंस में अगर हम प्लांट्स की बात करें तो प्लांट्स नॉर्मल कंडीशंस में प्रोलीन की सिंथेसिस कहाँ से करवाते हैं? ऑर्निथीन से करवाते हैं। आपको पता ही होगा ऑर्निथिन एक कंपाउंड होता है और उसी से प्रोलीन की सिंथेसिस होती है नॉर्मल कंडीशंस में प्लांट के अंदर। लेकिन हर समय नॉर्मल सिचुएशंस हो ये ज़रूरी तो नहीं है। तो कई बार क्या होता है कि प्लांट्स के अंदर जो है वो एबनॉर्मल सिचुएशन या एबनॉर्मल कंडीशंस मौजूद रहती हैं। अगर एबनॉर्मल कंडीशंस मौजूद हैं प्लांट के अंदर तो प्लांट स्ट्रेस में है। स्ट्रेस में होने की वजह से ऑर्निथीन से प्रोलीन नहीं बनता, तो किससे बनता है? ग्लूटामेट से प्रोलीन डायरेक्टली सिंथेसाइज होता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने लिखा भी है कि सिंथेसिस किससे होती है? ग्लूटामेट से होती है डायरेक्टली प्रोलीन की। ठीक, तो प्रोलीन की सिंथेसिस एक तरफ नॉर्मली देखा जाए तो ऑर्निथिन से होती है, लेकिन अगर हम स्ट्रेस कंडीशन में देखें तो ग्लूटामेट से होती है। अब जरा प्रोलीन की बायोसिंथेसिस का पाथवे जरा समझिए, अगर ये समझ में आया तो बहुत सारी चीज़ें आपको समझ में आएंगी। तो यहाँ पे मैं सीधे आपको पहले पाथवे की तरफ ही ले चलता हूँ। प्रोलीन का बायोसिंथेसिस पाथवे देखिए, आप देख सकते हैं कि यहाँ पे मेंशन्ड है। सबसे पहले क्योंकि मैंने आपको बताया कि ये जो पाथवे हम आज अभी देखने वाले हैं वो स्ट्रेस कंडीशंस का पाथवे है, तो आपको जानकारी है कि सबसे पहले हम लोगों ने ग्लूटामेट से शुरू किया, क्योंकि स्ट्रेसफुल कंडीशंस में ग्लूटामेट से ही सिंथेसिस होती है प्रोलीन की। तो ग्लूटामेट से एक एंजाइम है जिसका नाम है पी फाइव सी एस। अभी मैं इसका फुल फॉर्म आपको बताऊंगा। एंजाइम का नाम है शॉर्ट में पी फाइव सी एस। तो पहले स्टेप में ग्लूटामेट गामा ग्लूटामिल फॉस्फेट में कन्वर्ट होता है। ये काम कौन करवाता है? पी फाइव सी एस नाम का जीन कंडक्ट करवाता है। दूसरा जो स्टेप है वो भी पी फाइव सी एस नाम का ही जीन कंडक्ट करवाएगा। इस स्टेप के अंदर क्या होगा? Gamma glutamyl phosphate glutamic gamma semi aldehyde में कन्वर्ट हो जाएगा। क्या हुआ? गामा ग्लूटामिल फॉस्फेट किसमें कन्वर्ट हुआ? ग्लूटामिक गामा सेमी एल्डिहाइड में कन्वर्ट हो जाएगा। ये पूरा का पूरा प्रोसेस आपको याद कर, करने की ज़रूरत नहीं है, जो चीज़ें मैं बता रहा हूँ बस उसको समझने की ज़रूरत है कि कौन से एंजाइम्स इंपॉर्टेंट हैं और उनका क्या पर्पज़ है। अभी मैं उसके ऊपर बात कर रहा हूँ। तो शुरुआत के दो स्टेप्स आपने देखा कि पी फाइव सी एस नाम का जो जीन है या जो एंजाइम है सॉरी, वो कंडक्ट करवा रहा है। इसके बाद के प्रोसेस में स्पॉन्टेनियस साइक्लाइजेशन हो जाता है, यानी कि जो कंपाउंड बना मेरा ग्लूटामिक गामा सेमी एल्डिहाइड उसमें साइक्लाइजेशन हो जाएगा, यानी कि साइक्लिक या रिंग लाइक स्ट्रक्चर बन जाएगा, जिसका नाम होता है डेल्टा पायरोलिन फाइव कार्बोक्सिलेट। अब फाइनली हमारा एक जो लास्ट एंजाइम है जिसका नाम है पी फाइव सी आर, अभी इसके बारे में भी बता दूंगा कि फुल फॉर्म क्या होता है। इससे फाइनली मेरा प्रोलीन बनकर के तैयार हो जाता है। तो ये क्या है? ये पाथवे है किस चीज़ का? प्रोलीन की बायोसिंथेसिस का। सर आप प्रोलीन के बारे में इतना ज़्यादा क्यों बात कर रहे हैं? ये तो समझ में आ गया होगा कि ये क्या क्या है। शुरुआत के दो स्टेप्स पी फाइव सी एस करवाता है और उसके बाद पी फाइव सी आर करवाता है। तो यहाँ पे अगर आप देखें तो एक एंजाइम जिसके बारे में मैंने बात किया था अभी अभी पी फाइव सी एस, इसका पूरा नाम क्या होता है? Delta pyrroline five carboxylate synthetase, ये इसका नाम है। ये फर्स्ट टू रिएक्शंस कंडक्ट करवा रहा है किसमें? प्रोलीन साइकिल के अंदर या प्रोलीन बायोसिंथेसिस साइकिल के अंदर। उसके बाद जो एंजाइम है पी फाइव सी आर, अभी अभी इसके बारे में भी बात हुई थी, इसका नाम है डेल्टा पायरोलिन फाइव कार्बोक्सिलेट रिडक्टेज। ये non non rate limiting enzyme होता है या नॉन रेट लिमिटिंग स्टेप होता है।
अब आप मुझसे पूछ सकते हो कि सर पायर जो प्रोलीन है इसकी सिंथेसिस करवाने की आवश्यकता क्यों पड़ रही है? देखिए, प्रोलीन के अलावा और भी अमाइनो एसिड्स या और भी इस तरीके के सॉल्यूट्स का सिंथेसाइज होना बेसिकली ये करवाता है कि अब प्लांट के अंदर जो हमारे ऑस्मोटिक पोटेंशियल है वो इंक्रीज हो जाएगा। क्यों? क्योंकि जब भी आपको पता है कि सॉल्यूट का कंसंट्रेशन बढ़ता है तो सॉल्यूट के कंसंट्रेशन के बढ़ने के कारण वहाँ का ऑस्मोटिक पोटेंशियल बढ़ जाता है, यानी कि सॉल्यूट पोटेंशियल बढ़ जाता है, जिसके कारण से बाहर से वाटर जो है वो खिंच करके अंदर आने लग जाता है। तो ये पूरी की पूरी बेसिकली ऑस्मोसिस का ही कॉन्सेप्ट यहाँ पे लग रहा है। अभी इसके बारे में और डिटेल में बात करेंगे, लेकिन मैं आपको यहाँ पे डायग्राम के थ्रू भी दिखाना चाहता हूँ कि अगर मान लीजिए ये मेरा एक सेल है, ठीक है, अगर ये मेरा एक सेल है, अब इस सेल के अंदर अगर मैं प्रोलीन की सिंथेसिस या ग्लाइसिन की सिंथेसिस या कुछ, कुछ और कंपाउंड्स की सिंथेसिस अगर मैं इंक्रीज कर देता हूँ, यहाँ पे सिंथेसिस ज़्यादा होने लगेगी, तो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ का सॉल्यूट पोटेंशियल जो है वो बढ़ जाएगा, सॉल्यूट पोटेंशियल इंक्रीज हो जाएगा, या आप कह सकते हैं कि ऑस्मोटिक पोटेंशियल इंक्रीज हो जाएगा, जिसके कारण से क्या होगा, वाटर जो आसपास के जगह से होगा वो खिंच करके अंदर आने लग जाएगा। वाटर जो है आसपास से खिंच करके अंदर आने लग जाएगा, जिसकी वजह से प्लांट जो अभी तक ड्रॉट फेस कर रहा था उसके पास वाटर आने लग जाएगा। तो ये एक तरीका है बेसिकली, बहुत सारे और भी तरीके हैं जिससे प्लांट ड्रॉट को इनकाउंटर करता है, but this is one of the ways कि जिससे कि प्लांट ड्रॉट को इनकाउंटर कर सकता है। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि दोनों एंजाइम्स जो हैं, जो पी फाइव सी आर है और पी फाइव सी एस है, ये कहाँ से आइसोलेट किए जाते हैं? सोयाबीन से आइसोलेट किए गए हैं एंड मॉथ बीन से आइसोलेट किए गए हैं, दोनों से, यानी कि सोयाबीन से और मॉथ बीन दोनों से आइसोलेट किए गए हैं और उसके बाद उनकी क्लोनिंग कर दी जाती है अलग-अलग प्लांट्स के अंदर। अगर मैं आपको एक एग्जांपल दूं तो पी फाइव सी एस वाला जो जीन था उसको टोबैको के अंदर क्लोन किया गया, उसको ट्रांसफ़र किया गया, उसके बाद क्लोन किया गया। देखा यह गया कि 10 से 18 फोल्ड्स ज़्यादा प्रोलीन का प्रोडक्शन होने लगा टोबैको के अंदर। कहाँ से लेकर के आपने ट्रांसफ़र किया होगा? ऑफकोर्स सोयाबीन या मॉथ बीन से लेकर के आप ट्रांसफ़र करेंगे। टोबैको के अंदर वो एक्सप्रेस होगा और एक्सप्रेस होने का फ़ायदा क्या हुआ कि जो पी फाइव सी, जो प्रोलीन की जो बायोसिंथेसिस है, जिसमें प्रोलीन एंड प्रोडक्ट है, प्रोलीन का जो सिंथेसिस है वो कई फोल्ड या 10 से 18 फोल्ड ज़्यादा हो गया। इसका इफेक्ट क्या हुआ? इसका इफेक्ट ये हुआ कि जो Transgenic Plants की जो लीव्स होती हैं वहाँ पे हायर ऑस्मोटिक पोटेंशियल डेवलप हुआ, जैसा कि मैंने अभी डायग्राम के थ्रू भी आपको दिखाया था। जब हायर ऑस्मोटिक पोटेंशियल हो गया तो उसकी वजह से वाटर जो है वो अंदर आने लगेगा। अपार्ट फ्रॉम that एक और बहुत मज़ेदार चीज़ हुई कि ग्रेटर रूट बायोमास देखने को हमें मिला।
ग्रेटर रूट बायोमास मतलब रूट जो है वो बहुत ज़्यादा एक्सटेंसिवली ग्रो करने लगे, उनका बायोमास बढ़ गया। पहले रूट्स जो इतने एरिया में ग्रो कर रहे थे अब वो इतने एरिया में ग्रो करने लगे, तो इसकी वजह से क्या हुआ, जो प्रोडक्शन हुआ यानी कि पानी को जो एब्जॉर्ब करने की जो टेंडेंसी हुई वो बढ़ गई। क्या हो गई? बढ़ गई। समझ में आ गया? तो अंडर वाटर स्ट्रेस, ये कब होगा? वाटर स्ट्रेस के अंदर होगा। Next, enhanced tolerance to osmotic stress, क्या हो गया? इसकी वजह से अब पानी अभी तक नहीं मिल रहा था, लेकिन अब क्या हुआ, पानी मिलने लगेगा। समझ में आया कि नहीं आया? तो अभी पानी नहीं मिल रहा था, अब वाटर के, अ, जो हमारा जो रूट था इतना ज़्यादा बढ़ गया, ऑस्मोटिक पोटेंशियल लीव्स में बढ़ गया, जिसकी वजह से पानी जो है हम ज़्यादा एब्जॉर्ब करने लग गए। तो ये कहानी होगी। ठीक, नेक्स्ट आ जाते हैं। तो जब प्रोलीन और इसी तरीके के दूसरे सॉल्यूट्स एक्यूमुलेट होते हैं, फॉर एग्जांपल दूसरे सॉल्यूट्स का नाम क्या है सर, जैसे कि ग्लाइसिन हो गया, जैसे कि बीटाइन हो गया, ये सारे के सारे सॉल्यूट्स क्या हैं, जब एक्यूमुलेट होंगे तो इसकी वजह से क्या होगा, इंट्रासेल्यूलर वाटर एक्टिविटी देखने को मिलेगी, यानी कि सेल के अंदर अब वाटर एब्जॉर्ब होना शुरू हो जाएगा जो अभी तक सेल के अंदर नहीं आ पा रहा था। क्या मेरी बात समझ में आ गई? सर ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि आपको पता है कि जो वाटर होता है वो अपने हमेशा अपने हायर कंसंट्रेशन से लोअर कंसंट्रेशन की तरफ मूव करता है। तो अगर यहाँ पे वाटर है, वाटर का कंसंट्रेशन यहाँ पे ज़्यादा है, तो वाटर यहाँ से इस तरफ मूव करेगा। मैं मानता हूं कि आप कहोगे कि सर ड्रॉट है तो वाटर का कंसंट्रेशन तो कम होगा, लेकिन ये रिलेटिव टर्म है ना। सेल के अंदर क्योंकि इतना ज़्यादा सॉल्यूट आ गया है, इतना ज़्यादा सॉल्यूट प्रोड्यूस हो गया है कि वहां पे क्या है, वाटर का कंसंट्रेशन बहुत कम है। बाहर ऑलरेडी कम है वाटर का कंसंट्रेशन, बट उतना कम नहीं है जितना सेल के अंदर है। इसी वजह से सॉल्यूट क्या होगा, मूव करेगा। कहां पे? लोअर ऑस्मोटिक पोटेंशियल से हायर ऑस्मोटिक पोटेंशियल की तरफ मूवमेंट होगा। लोअर ऑस्मोटिक पोटेंशियल से हायर ऑस्मोटिक पोटेंशियल की तरफ वाटर का मूवमेंट देखने को मिलेगा, यानी कि इन्वायरमेंट से या सॉइल से हम कह सकते हैं किसकी तरफ देखने को मिलेगा हमें, लीफ या प्लांट की तरफ। तो ये कहानी आपको समझ में आ गई होगी। ठीक, तो ये मैंने समझा दिया आपको यहां तक। अब एक और कॉन्सेप्ट है कि जब इस तरीके से जब वाटर स्ट्रेस कंडीशन होती है, अंडर वाटर स्ट्रेस कंडीशन, तो ये भी देखा जाता है कि प्लांट्स के अंदर strong hydrogen bonded water around the proteins, तो प्रोटीन्स के चारों तरफ वाटर का कंटेंट या वाटर का जो अमाउंट है वो बढ़ जाता है, ज़्यादा हो जाता है, और वहाँ पे हाइड्रोजन बॉन्डिंग जो होती है वाटर के बीच में ज़्यादा होती है। यही चीज़ यहाँ पे मेंशन भी अगर आप देखें तो strong hydrogen bonded water around proteins. क्यों?
क्योंकि ज़रा सोचिए, प्रोटीन्स को अपना नेटिव फॉर्म को मेंटेन करने के लिए अपने चारों तरफ एक कांस्टेंट एनवायरनमेंट चाहिए। अगर आप एनवायरनमेंट चेंज करते रहेंगे, पीएच बदलते रहेंगे, क्योंकि अब अगर ड्रॉट कंडीशन है, पानी नहीं मिलेगा तो क्या होगा, जो ये जो ये आपके नेचुरल मॉलिक्यूल्स हैं, बायो मॉलिक्यूल्स हैं, उनका स्ट्रक्चर क्या होगा, चेंज हो जाएगा या ख़राब हो जाएगा, या वो ठीक से काम नहीं कर पाएंगे, या प्रोटीन्स डीनेचर हो जाएंगे। इसी वजह से एक और काम यहाँ पे किया जाता है कि बायोमॉलिक्यूल्स के अराउंड अराउंड स्पेसिफिकली प्रोटीन्स के अराउंड जो स्ट्रॉन्ग हाइड्रोजन बॉन्डेड वाटर है उसको प्रोटीन्स के अराउंड यूज़ किया जाता है, ताकि जो नेटिव स्टेट है सेल बायोपॉलीमर्स की, सेल बायोपॉलीमर्स में यहाँ पे प्रोटीन्स का नाम आप यूज़ करते हैं, क्योंकि प्रोटीन किसका बायोपॉलीमर है, अमाइनो एसिड का पॉलीमर है। समझ में आ गया? तो इस तरीके की सिचुएशन कुछ यहाँ पे डेवलप होती है। वापस आते हैं, क्या कोई और भी जीन्स इस तरीके का काम कर सकते हैं? तो प्रोलीन के लिए तो हमने देखा था अभी, तो और भी जीन्स हैं। यस, एक और नाम आपको दिखाता हूं तो जिसका नाम है M T L one D. ये भी ई कोलाई के अंदर देखा जाता है। इसके पीछे मैंने आपको प्लांट के बारे में जो प्रोलीन की बायोसिंथेसिस थी वो बताई थी। तो M T L one D E coli के अंदर देखने को मिलता है और ये मैनिटॉल का एक्यूमुलेशन करवाता है। सेम कॉन्सेप्ट है, मैनिटॉल का एक्यूमुलेशन होगा तब भी जो हमारा जो सॉल्यूट का जो पोटेंशियल होगा, ऑस्मोटिक पोटेंशियल होगा, वो बढ़ने लग जाएगा और जिसकी वजह से क्या होगा, अल्टीमेटली वाटर का मूवमेंट देखने को मिलेगा। ठीक, तो यहाँ से मैंने आपको प्रोलीन की बायोसिंथेसिस सिखाई दी थी और पूरा का पूरा एक पाथवे दिखाया कि किस तरीके से ड्रॉट रेजिस्टेंस क्रिएट किया जाता है, प्लांट किस तरीके से अपने आप को ड्रॉट रेजिस्टेंस रेजिस्टेंट बनाता है। ठीक, तो उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो इसे ज़रूर लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करिएगा। Thank you so much and have a good day.